सूप्रभाद बच्चों हम उकी मात्रा के शब्दों से अवगत हो चुके हैं और हमने उकी मात्रा के शब्दों का प्रयोग करके वाक्य बनाना भी सीख लिया है अब आज हम यहां करेंगे पुनर कथन यह क्या है शाबाश यह गुलाब है बच्चों यह किस चीज के चित्र है शाबाश यह जुराब है यह क्या है बहुत अच्छे यह चुहिया है बच्चों इस चित्र को देखकर उकी मात्रा वाला शब्द बताईए शाबाश यह कच्चुआ है आपकी पुस्तिका के इस प्रिष्ट में चित्र दिये गए हैं आप चित्रों को पहचान कर उनकी नाम लिखें इस प्रिष्ट में वाक्यों के बीच में खाली स्थान दिये गए हैं आप वाक्यों को पढ़ें और खाली स्थान में सही शब्द चुन कर लिखें नीचे फूल और पत्तियों से वर्णों का मिलान करें एवं नए शब्द बनाएं